गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप रिलायंस जियो के इस JioPhone में कैसे ShareIt को यूज कर सकते हो। फिर आप इस फोन में किसी भी फोन से डायरेक्टली कोई भी इमेज, कोई भी गाना और कोई भी वीडियो और यहां तक कि कोई भी फाइल बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही स्पीड में ट्रांसफर कर पाओगे। तो अगर आप ये जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो गाइज, अगर आपको अपने रिलायंस जियो के इस JioPhone में ShareIt को यूज़ करना है तो सबसे पहले आपको जिस भी फ़ोन से चीज़ें ट्रांसफ़र करनी है उस फ़ोन में सबसे पहले आपको ShareIt को ओपन कर लेना है। ShareIt को ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सबसे ऊपर देख सकते हो कि तीन ऑप्शन आपको आ रहे होंगे। यहाँ पर आपको वेब शेयर पर क्लिक करना है। वेब शेयर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कोई भी चीज़, जैसे भी कोई भी ऐप भेजना है, कोई गाना भेजना है, कोई वीडियो भेजनी है, यहाँ पर आप भेज सकते हो। तो मैं थोड़ा सा एक छोटा सा ऐप भेज के दिखा देता हूँ। जैसे कि ये ऐप है मेरा एड फ्लाई, लेकिन ये जियो के फ़ोन में नहीं चलेगा। मैं आपको एक एग्जांपल के लिए दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है जो जो चीज़ें आपको भेजनी है। यहाँ पर आपको सेंड पर क्लिक कर देना है। सेंड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये परमिशंस मांगेगा, यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो मेरा फ़ोन है उसका जो हॉटस्पॉट है वो ऑन हो गया है। ऑन हो जाने के बाद यहाँ पर आपको अपने इस फ़ोन को रखना है साइड में। साइड में रखने के बाद आपको रिलायंस जियो के अपने इस JioPhone में जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग पर जाना है अपने रिलायंस जियो के JioPhone में। सेटिंग में जाने के बाद नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करके वाईफाई पर क्लिक करना है। वाईफाई को ऑन कर देना है। अभी वाईफाई को ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको अवेलेबल नेटवर्क्स पर क्लिक कर देना है। अवेलेबल नेटवर्क्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप एक अपना जो वाईफाई का नाम है, जैसे इस फ़ोन में मेरे देख सकते हो कि जो मेरा हॉटस्पॉट है वो विशाल के नाम से कनेक्टेड आ गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो मेरा नाम है विशाल, वो यहाँ पर हॉटस्पॉट चल रहा है इस फ़ोन से। तो मेरे को यहाँ पर विशाल नाम से कनेक्ट कर देना है। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको बैक चले जाना है। वापस से बैक जाने के बाद यहाँ पर आपको ब्राउज़र में जाना है। यहाँ पे आपको JioPhone में एक ब्राउज़र भी दिया गया है। यहाँ पर आपको ब्राउज़र में चले जाना है। ब्राउज़र पर जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च पर क्लिक करना है। सर्च पर क्लिक करने के बाद अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको आगे क्या क्या करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो one nine two dot one six eight वाला एड्रेस आ रहा है, ये एज it is आपको उस ब्राउज़र में टाइप कर देना है। तो मैं फटाफट से यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ अपना जो एड्रेस उसमें आ रहा है one nine two dot one six eight वाला, मैं उसको फटाफट से यहाँ पे टाइप करके ओपन कर देता हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने सारा जो एड्रेस है वो यहाँ पर टाइप कर देना है। टाइप कर दिया है। यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो भी एप्लीकेशन मैंने सेलेक्ट करी थी एडफ्लाई, वो यहाँ पर आ गई है। आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक डाउनलोड का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर आप सिंपली क्लिक करोगे तो ये जो मेरी एप्लीकेशन है वो ऊपर डाउनलोड हो जाएगी। तो इसी तरीके से आप इस फोन में ShareIt को भी यूज़ कर सकते हैं। और गाइस ShareIt के अलावा मेरे पास एक Xender का भी इसके अलावा ऑप्शन है। आप इस फोन में Xender भी यूज़ कर पाएंगे। आप इसी फ़ोन से अगर आप ShareIt को यूज़ करेंगे तो आप ShareIt के थ्रू इस फ़ोन से कोई चीज़ नहीं भेज पाएंगे।
ShareIt के थ्रू कोई चीज़ ले सकेंगे, रिसीव कर सकेंगे, कोई सेंड नहीं कर पाएंगे। लेकिन Xender में ऐसा नहीं होता है। Xender में आप कोई भी चीज़ ले भी सकेंगे और बहुत ही आसानी से ट्रांसफ़र भी कर सकेंगे। तो दोस्तों मुझे नीचे कमेंट में बताइएगा कि आपको Xender का जो ऑप्शन है वो चाहिए या नहीं चाहिए, Xender का जो फीचर है वो मैं आपको बताऊं या नहीं बताऊं। तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसान तरीके से जियो के रिलायंस जियो के इस JioPhone में ShareIt को यूज़ कर सकते हो।
तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और यार अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली ऐसी वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। और यार हमारे चैनल को आप भी सब्सक्राइब करना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। चलो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट और ऐसी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर और बाय बाय।